नमस्कार दोस्तों, मैं KRISHN PAL SINGH, सहायक आचार्य भूगोल, राजकीय महाविद्यालय धौलपुर। आज लेके आया हूँ आपके लिए एक नया वीडियो और आज हम अपने वीडियो में बात करने वाले हैं संघनन व इसके प्रमुख रूप के बारे में। तो हम इस वीडियो में जानेंगे कि संघनन किसे कहते हैं और संघनन के विभिन्न रूप कौन-कौन से हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं संघनन का अर्थ क्या है, अर्थात संघनन किसे कहते हैं। तो संघनन वायुमंडल में उपस्थित जो जलवाष्प है उस जलवाष्प के ठोस अथवा तरल रूप में बदलने को संघनन कहा जाता है। अर्थात ये संघनन बाष्पीकरण के ठीक विपरीत प्रक्रिया है, जहां बाष्पीकरण में जल अथवा हिम बाष्प रूप में परिवर्तित होकर के वायुमंडल में स्थित होता है, वहीं संघनन में वायुमंडल में स्थित बाष्प रूप का बाष्प रूप ठोस अथवा द्रव अवस्था में परिवर्तित होता है। और संघनन जिस हवा पर, जिस तापमान पर हवा संतृप्त होती है उसे ओसांक के नाम से जाना जाता है। अर्थात जब हवा में आर्द्रता की मात्रा उसकी सामर्थ्य के बराबर हो जाती है तो उस हवा को संतृप्त हवा कहा जाता है, और जब हवा संतृप्त होती है तो उसका जो तापमान होता है वो उस ओसांक कहा जाता है। और जब हवा का तापमान ओसांक से कम हो जाए तो ऐसी स्थिति, ऐसी स्थिति में उस हवा में उपस्थित जलवाष्प ठोस अथवा तरल रूप में बदलने लगता है। इसी को संघनन के नाम से जाना जाता है। और ये जलवाष्प ठोस रूप में बदलेगा या तरल रूप में, अर्थात हिमकणों के रूप में बदलेगा या जलकणों के रूप में बदलेगा, ये डिपेंड करता है कि वो ओसांक कितने डिग्री सेल्सियस तापमान पर प्राप्त हुआ है। अर्थात यदि ओसांक जीरो डिग्री से ऊपर है तो जलवाष्प जलकणों में परिवर्तित होगी, और यदि ओसांक जीरो डिग्री से कम पर प्राप्त होता है तो वायु में उपस्थित जलवाष्प हिमकणों में परिवर्तित होगी। तो ये संघनन है। अब हम बात करते हैं संघनन के विभिन्न रूपों की, कि संघनन के द्वारा वायुमंडल में किस प्रकार की प्रक्रियाएं होती हैं और हमें धरातल पर उसके कौन-कौन से रूप देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले संघनन के रूपों में बात करते हैं हम ओस की। और ओस, जैसा कि आप सभी इसके बारे में जानते ही हैं, सर्दियों में आपने महसूस किया होगा, देखा होगा कि धरातल पर जो घास फूस की या फिर छोटी अन्य पौधों की जो पत्तियाँ हैं, उनके ऊपर छोटी छोटी जल की बूंदें देखने को मिलती हैं और उसे ही हम ओस कहते हैं। तो अब हम यहाँ पर बात करेंगे कि ओस का निर्माण कैसे होता है। तो ओस जब रात्रि काल में धरातल अत्यधिक ठंडा हो जाता है, पार्थिव विकिरण के कारण तापमान ह्रास होता है और इस वजह से धरातल ठंडा हो जाता है तो उस धरातल के संपर्क वाली वायु का तापमान ओसांक से नीचे गिर जाता है तथा यदि ओसांक ज़ीरो डिग्री से ऊपर है तो ऐसी स्थिति में वायु में उपस्थित जो जलवाष्प है वो छोटी छोटी बूंदों के रूप में पेड़ पौधों की पत्तियों अथवा धरातल के अन्य भागों पर जम जाती है। इसे ही ओस के रूप में जाना जाता है। ओस के निर्माण के लिए यह आवश्यक है कि रात्रि में धरातल का तापमान कम होना चाहिए ताकि हवा ओसांक को प्राप्त कर सके, लेकिन वायु का तापमान ज़ीरो डिग्री सेल्सियस से नीचे नहीं जाना चाहिए, अर्थात तापमान ज़ीरो डिग्री सेल्सियस से ऊपर ही होना चाहिए। तभी जो जलवाष्प है वो जलकणों में बदलेगी और वो जल के कण धरातल के विभिन्न स्थानों पर छोटी छोटी बूंदों के रूप में दिखाई पड़ते हैं, इसे ही ओस के रूप में जाना जाता है। अब हम बात करते हैं संघनन के दूसरे रूप की, और संघनन का दूसरा रूप है पाला। तो अब हम बात कर रहे हैं यहाँ पर पाले की, और पाला जो है लगभग लगभग ओस बनने वाली जो दशाएँ हैं वही पाला बनने के लिए भी जिम्मेदार हैं। पाला और ओस में मुख्य जो अंतर है वो यही है कि पाले का निर्माण उस दशा में होता है जब ओसांक ज़ीरो डिग्री से कम तापमान पर प्राप्त होता है, अर्थात जब हवा ज़ीरो डिग्री सेल्सियस से कम तापमान पर संतृप्त होती है, ओसांक को प्राप्त करती है, तो उस हवा में मौजूद जो जलवाष्प है वो जल कणों में ना बदल करके हिम कणों में बदल जाती है और यही हिमकण धरातल के विभिन्न स्थानों पर एक परत के रूप में स्थित हो जाते हैं, जिसे हम पाला कहते हैं। अर्थात जब वायु का तापमान ज़ीरो डिग्री सेल्सियस से कम हो जाता है तो इसमें उपस्थित जो जलवाष्प है वो तरल रूप की बजाय सीधे ठोस रूप में धरातल पर जमने लगती है। इसे ही पाले के नाम से जाना जाता है। और पाला जमने के लिए रात्रि में मेघ रहित आकाश तथा वायु का तापमान हिमांक से नीचा होना आवश्यक है, क्योंकि रात्रि में जब आसमान स्वच्छ होगा, मेघ रहित होगा, तो पार्थिव विकिरण के द्वारा तापमान का ह्रास काफ़ी तीव्रता से होता है और धरातल अत्यधिक ठंडा हो जाता है। और धरातल अत्यधिक ठंडा होने पर जब वायु का तापमान ज़ीरो डिग्री सेल्सियस से कम हो जाए तो ऐसी स्थिति में जलवाष्प हिम की परत के रूप में धरातल पर जमता है और यही पाला कहलाता है।
अब हम बात कर रहे हैं संघनन के तीसरे प्रमुख रूप की, और संघनन का तीसरा रूप है कोहरा। कोहरा सर्दियों में हम सभी ने महसूस किया है कि सर्दियों में अधिकतर सुबह के समय धुंध सी छाई रहती है, जिससे दृश्यता काफ़ी कम हो जाती है, तो वही धुंध जो है कोहरे के नाम से जानी जाती है। कोहरा बनने के लिए प्रमुख रूप से स्थिति यह है कि जब धरातल के निकट स्थित जो वायु है उसमें जलवाष्प की मात्रा अधिक हो तथा रात्रि में वायु का तापमान इतना कम हो जाए कि वायु ओसांग को प्राप्त कर ले, तो ऐसी स्थिति में जलवाष्प का संघनन होने लगता है और संघनन के पश्चात उस वायु में स्थित जलवाष्प छोटे-छोटे हिमकण अथवा जलकणों में बदलने लगती है और ये हिमकण अथवा जलकण वायु कणों के साथ लटकती हुई स्थिति में विराजमान रहते हैं, जिससे धरातल के निकट स्थित वायु में दृश्यता काफ़ी कम हो जाती है और इसी रूप को कोहरे के नाम से जाना जाता है। तो ये कोहरा भी संघनन का एक रूप है, जिसमें जलवाष्प हिमकण अथवा जलकणों में परिवर्तित होकर के वायु के कणों के साथ लटकती अवस्था में रहती है और जिस कारण दृश्यता काफ़ी कम हो जाती है। तो ये कोहरा का रूप है और दृश्यता के आधार पर कोहरे को भी कई प्रकारों में बांटा जाता है, जैसे धुंध, कुहासा, कोहरा। इस प्रकार से कोहरे के भी कई रूप हैं। और अब हम आगे बात करते हैं बादल या मेघ की। तो बादल या मेघ ये भी संघनन का एक बहुत ही महत्वपूर्ण रूप है, जो कि पृथ्वी पर विभिन्न प्रकार की वनस्पतियों के लिए वर्षा का मुख्य कारक है। तो बादल का निर्माण भी उसी कंडीशन में होता है जैसे कोहरे का निर्माण होता है, और कोहरा और बादल लगभग एक ही प्रकार की दशाएँ हैं, लेकिन अंतर मुख्य रूप से ये है कि कोहरे का निर्माण धरातल के नज़दीक होता है, जबकि बादलों का निर्माण धरातल से कुछ ऊंचाई पर ऊपरी वायुमंडल में होता है। अर्थात जब वायुमंडल में काफ़ी ऊंचाई पर हवा में स्थित जो जलवाष्प है उसके संघनन होने से जलकणों अथवा हिमकणों की विशाल जो राशि उत्पन्न होती है, जो वायु के साथ लटकती अवस्था में होती है, उसे मेघ या बादल के नाम से जाना जाता है। लेकिन यहाँ हमें यह ध्यान रखना होगा कि बादलों का निर्माण हमेशा धरातल से कुछ ऊंचाई पर ही होता है। और बादल धरातल से अधिकतम 12 किलोमीटर की ऊंचाई तक पाए जाते हैं। तो इस प्रकार से ये संघनन के विभिन्न रूप थे। आज हमने जो है संघनन क्या है और इसके विभिन्न रूपों के बारे में सामान्य जानकारी प्राप्त की। उम्मीद करता हूँ आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और अन्य लोगों के साथ शेयर भी करें तथा मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। अब मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। धन्यवाद।